हेलो स्टूडेंट, तो कैसे हैं आप सभी। आज जो है हम आपको जो है स्टेट और सीटेट दोनों के लिए जो ये अभी क्लास है, अभी मैं जो ले रही ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि भारतीय अर्थव्यवस्था से क्वेश्चंस जो रहते हैं आ, उनका वो बहुत जो क्वेश्चंस रहते हैं उस तरह का ही मैं करवा रही हूँ और बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ सब है जो जानना बहुत ज़रूरी है हम सभी के लिए। तो इस वीडियो को आप लास्ट अंत तक देखें। कहते हैं कि पात्र और कुपात्र में बहुत अंतर है, पात्र और कुपात्र में बहुत अंतर है। गाय घास खाकर भी दूध देती है और सर्प दूध पीकर भी जहर उगलता है। तो गाइस स्टूडेंट, तो हम लोगों को जो है हमेशा किसके तरह बनना चाहिए, गाय के जैसा बनना चाहिए, यानी पात्र बनना चाहिए, कुपात्र नहीं। तो ये हम शिक्षा के द्वारा ही होता है, आप सभी को पता है। तो स्टार्ट करते हैं भारतीय अर्थव्यवस्था। इसका जो है मैं पार्ट वन टू थ्री पार्ट में करूँगी, क्योंकि एक पार्ट में पूरी अर्थव्यवस्था को, भारतीय अर्थव्यवस्था को जानना संभव नहीं है। तो अभी जो आपको मैं बताऊंगी वो आप इसको कॉपी में एक अच्छा सा नोट्स बना सकते हैं, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट टॉपिक है। तो स्टार्ट करते हैं गाइस। अर्थव्यवस्था का संबंध जो है किस, मतलब आखिर अर्थव्यवस्था क्या है, अर्थव्यवस्था किसको कहते हैं। तो अर्थव्यवस्था का संबंध जो है किसी भी देश की समस्त आर्थिक गतिविधियों से है, जिसके माध्यम से वह अपने आर्थिक अपने आर्थिक संसाधनों का अधिकतम दोहन करते हुए विकास के उच्च स्तर को प्राप्त करना चाहता है। भारतीय अर्थव्यवस्था के संदर्भ में भी यह सभी बातें लागू होती है। अर्थव्यवस्था में अर्थ अर्थशास्त्र में अर्थव्यवस्था के तीन मुख्य मॉडल हैं। तो ये मॉडल क्या हैं? समाजवादी, पूंजीवादी और मिश्रित मॉडल। तो भारत में कौन सा मॉडल है? तो भारत जो है वो मिश्रित अर्थव्यवस्था है, जिसमें सार्वजनिक के साथ साथ निजी क्षेत्रों को भी महत्व प्रदान है। अब हम लोग देखेंगे अर्थव्यवस्था की विशेषता। तो क्या है हमारी अर्थव्यवस्था की विशेषताएं? भारतीय अर्थव्यवस्था को अर्धविकसित अर्थव्यवस्था या अल्पविकसित अर्थव्यवस्था या विकासशील अर्थव्यवस्था अथवा मिश्रित अर्थव्यवस्था आदि नामों से संबोधित किया जाता है। तो यहाँ पे मैं आपको एक न्यूज़ से जोड़ना चाहूँगी कि आप लोग को जैसे कि पता है, कुछ दिन पहले जो है, जो अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप आए थे और उन्होंने कहा था जो भारत जो है अब विकसित अर्थव्यवस्था नहीं विकसित अर्थव्यवस्था से भारत को निकाला जा रहा है, यानी वो जो है नहीं विकासशील से, सॉरी गाइस, वो विकासशील से निकाला जा रहा है, तो अब विकसित में आ गया हमारा जो भारत है, तो ये उन्होंने कहा था। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। भारतीय संविधान में आर्थिक विकास के लिए समाज समाजवादी प्रणाली को स्वीकार किया गया है। विकास के लिए स्वीकार्य समाजवादी प्रणाली में सार्वजनिक क्षेत्र और निजी क्षेत्र दोनों को महत्व दिया जाता है। भारतीय अर्थव्यवस्था विश्व की छठी, एशिया की तीसरी एवं क्रय शक्ति क्षमता यानी परचेसिंग पावर प्रायोरिटी जिसको बोलते हैं पीपीपी के आधार पर दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है। भारतीय अर्थव्यवस्था के कुछ लक्षण हैं। तो स्टूडेंट क्या वो लक्षण हैं? जैसे कृषि प्रधान अर्थव्यवस्था, पूंजी निर्माण की निम्न दर, जनसंख्या वृद्धि, बेरोजगारी एवं अर्ध बेरोजगारी, निम्न प्रति व्यक्ति आय, औद्योगिक पिछड़ापन और मिश्रित अर्थव्यवस्था। ये क्या है? अर्थव्यवस्था की विशेषताएं हैं। अब हम लोग देखेंगे योजना आयोग। तो भारत में आर्थिक, अब देखेंगे भारतीय भारत में आर्थिक नियोजन। तो नियोजन क्या है? भारत में आर्थिक नियोजन संबंधित 10 वर्षीय योजना जो है सर्वप्रथम सन 1934 में एम विश्वेश्वरैया की पुस्तक प्लांट इकोनॉमी फॉर इंडिया में प्रस्तुत की गई। तो पुस्तक का क्या नाम है? Plant economy for India. भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने पंडित जवाहरलाल नेहरू के नेतृत्व में सन 1938 में हरिपुरा अधिवेशन राष्ट्रीय नियोजन समिति का गठन किया। इस अधिवेशन की अध्यक्षता सुभाष चंद्र बोस ने की थी। समिति द्वारा प्रस्तुत योजना के प्रमुख बिंदु थे सहकारी कृषि को प्रोत्साहन, उद्योगों का विकास, मिश्रित अर्थव्यवस्था और कृषि ऋणों की उपलब्धता। सन 1944 में यानी 1944 में बम्बई के आठ प्रमुख उद्योगपतियों ने मिलकर एक पंद्रह वर्षीय योजना का प्रारूप प्रस्तुत किया, जिसे बॉम्बे प्लान के नाम से जाना गया। A plan for economic development of India नामक योजना द्वारा प्रति व्यक्ति आय को दोगुना करने का लक्ष्य रखा गया। तो इस प्लान का क्या नाम था? A plan for economic development of India. आप इसको नोट्स करते चले। इस योजना के अध्यक्ष जे आर डी टाटा और उपाध्यक्ष दामोदर दास बिरला थे। तो जो ये वो योजना था इसका कौन थे? आर डी टाटा, उपाध्यक्ष दामोदर दास बिरला। ठीक है, अध्यक्ष थे आर डी टाटा और उपाध्यक्ष थे दामोदर दास बिरला। अतः इसे टाटा बिरला प्लान कहते हैं। सन 1945, सन 1945 में एम एन राय द्वारा जन योजना यानी पीपल्स प्लान निर्मित किया गया।
श्री जय नारायण ने शोषण विहीन समाज की स्थापना के उद्देश्य से सन 1950 में सर्वोदय योजना प्रस्तुत की, जिसे सरकार ने आंशिक रूप में स्वीकार किया। प्रमुख गांधीवादी विचारक श्री मन नारायण ने गांधीवादी योजना नाम से एक वैकल्पिक योजना प्रस्तुत की। भारत सरकार द्वारा योजना और विकास विभाग की स्थापना आदेश दलाल की देखरेख में की गई। ये बॉम्बे प्लान योजना के लेखकों में शामिल थे, अर्देशिर दलाल। अब हम लोग देखेंगे योजना आयोग क्या है। तो योजना आयोग, भारत में योजना आयोग का गठन जो है नियोगी समिति की सिफारिश पर 15 मार्च 1950 को किया गया। यह एक गैर संवैधानिक संस्था थी जिसका पदेन अध्यक्ष प्रधानमंत्री होता था और इस स्थान पर अब NITI ayog का गठन किया गया, यानी ये जो है अब खत्म कर दिया गया है और अब NITI ayog इसके स्थान पर आ गया, योजना आयोग क्या। लेकिन नीति, अब NITI ayog क्या है, तो NITI ayog यानी नेशनल, NITI ayog का फुल फॉर्म क्या होगा? National institutions for transforming India Aayog. ये जो है ना अधिकांश कॉम्पिटिटिव में पूछा जाता है, तो ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। क्या बोला जाता है इसको? National institution for transforming India Aayog. इसका पूरा नाम राष्ट्रीय भारत परिवर्तन संस्थान है। यह आयोग विकास प्रक्रिया में निर्देश, रणनीति, परामर्श देगा। यह भी, यह भी आयोग आयोग का ही भांति गैर संवैधानिक निकाय है, यानी यह क्या है? एक गैर संवैधानिक निकाय है। NITI ayog की संरचना, इसके अध्यक्ष प्रधानमंत्री होते हैं और उपाध्यक्ष प्रधानमंत्री द्वारा नियुक्त विशेषज्ञ और पूर्णकालिक सदस्य वर्तमान में, तो पूर्णकालिक सदस्य जो है अभी वर्तमान में दो हैं। पदेन सदस्य, जिसको पदेन सदस्य यानी केंद्रीय मंत्री परिषद से अधिकतम चार सदस्य जो प्रधानमंत्री द्वारा नामित किए जाएंगे वो पदेन सदस्य होते हैं। और विशेष आमंत्रित सदस्य विभिन्न क्षेत्रों के विशेषज्ञ जो होते हैं वो विशेष आमंत्रित सदस्य में आते हैं। इसका पदेन अध्यक्ष भारत का प्रधानमंत्री होगा, जबकि उपाध्यक्ष एवं शासी निकाय की नियुक्ति सरकार करती है। अर्थशास्त्री अरविंद पनगड़िया इसके प्रथम उपाध्यक्ष बनाए गए थे। वर्तमान उपाध्यक्ष राजीव कुमार हैं। नेक्स्ट, राष्ट्रीय विकास परिषद। तो राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन आर्थिक नियोजन हेतु राज्यों तथा योजना आयोग के बीच सहयोग का वातावरण बनाने के लिए 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को किया गया। योजना आयोग के सदस्यों के साथ योजना आयोग के सदस्यों सदस्यों के साथ राज्य के मुख्यमंत्रियों को मिलाकर इसका गठन किया गया। नवगठित NITI ayog में इसकी लगभग सभी विशेषताएं शामिल है। अतः इसके भविष्य पर अनिश्चित बनी हुई है। यह भी एक गैर संवैधानिक निकाय है जिसका अध्यक्ष प्रधानमंत्री होता है। किसका? राष्ट्रीय विकास परिषद का अध्यक्ष कौन होगा? ये क्वेश्चन अक्सर पूछा जाता है। राष्ट्रीय विकास परिषद का जो उपाध्यक्ष होगा वो प्रधानमंत्री होगा। और NITI ayog वाला इसका जो है ugc net में भी पूछा गया है कि कौन मतलब थे। तो ये जो बना रहे हैं हम आपका इंडियन इकोनॉमिक्स, ये जो है ना सभी कॉम्पिटिटिव के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, चाहे वो स्टेट हो, सीटेट हो, ugc net का फर्स्ट पेपर हो। नेक्स्ट पंचवर्षीय योजना। पंचवर्षीय योजना से आप देखिएगा हर एग्जाम में रहता ही है, इसलिए पंचवर्षीय कोई भी एग्जाम देने से जाने से पहले एक नज़र इस पे ज़रूर देना चाहिए हम लोगों को। पंचवर्षीय योजना तो क्या है पंचवर्षीय योजना? एक अप्रैल एक अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन से भारत की प्रथम पंचवर्षीय योजना की शुरुआत की गई। इसके पश्चात पंचवर्षीय योजनाओं की एक श्रृंखला प्रारंभ हो गई। अब भारत में अब तक ग्यारह पंचवर्षीय योजनाएँ लागू की जा चुकी है। एक अप्रैल 2012 से बारहवीं पंचवर्षीय योजना प्रारंभ की गई। पंचवर्षीय योजना एक दृष्टि में पहली पंचवर्षीय योजना 1951 से 56 कृषि क्षेत्र को इसका लक्ष्य। अब देखिए हर पंचवर्षीय योजना का कुछ लक्ष्य होता है और कुछ क्या होती है उसकी उपलब्धियाँ होती है। लक्ष्य रखने के बाद वो लक्ष्य उनको प्राप्ति हुआ कि नहीं हुआ उसको हम उपलब्धि में देखेंगे, और अगर नहीं हुआ तो वो असफलताएँ में आएगा। तो हम हर पंचवर्षीय योजना का देखेंगे कि वो कहाँ तक वो अपना उपलब्धि प्राप्त कर पाया या असफल हुआ। तो पहली पंचवर्षीय योजना जो है 1951 टू 56 है और हैरोड डोमर मॉडल पर, और हर पंचवर्षीय योजना कोई मॉडल पे आधारित होता है। तो ये भी जैसे क्वेश्चन आपको पूछ लिया कि पहली पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पे आधारित था, तो किस पे था? हैरोड डोमर मॉडल पर आधारित था। अब देखिए पहली पंचवर्षीय योजना का लक्ष्य क्या था? कृषि क्षेत्र को सर्वोच्च प्राथमिकता प्रदान करके उसका विकास करना, सामुदायिक विकास कार्यक्रम की शुरुआत करना, निवेश की मात्र पाँच से सात प्रतिशत तक बढ़ाना, खाद्यान्न में आत्मनिर्भरता प्राप्त करना और शरणार्थियों को पुनर्वास करना। अब हम उपलब्धियां देखेंगे क्या उन, कि क्या क्या अचीव किए। पहला पंचवर्षीय योजना में कृषि उत्पादकता में तीव्र वृद्धि हुई। राष्ट्रीय आय जो है वो 18% वृद्धि हुई। प्रति व्यक्ति आय 1.8 प्रतिशत की वृद्धि, लक्षित विकास दर 2.1 की अपेक्षा 3.6 की प्राप्ति हो गई और कीमतों में स्थिरता रही। भाखड़ा नांगल बांध, दामोदर और हीराकुंड जैसी बहुउद्देशीय नदी परियोजना प्रारंभ हुआ। इसमें कोई असफलता हमको नहीं हुआ, सब अच्छा हुआ। दूसरी पंचवर्षीय योजना देखेंगे। दूसरी पंचवर्षीय योजना जो है 1956 से 61, ये किस मॉडल पर आधारित था? महालनोबिस मॉडल पर। कौन सा? महालनोबिस। तीव्र औद्योगिकरण को सर्वोच्च प्राथमिकता, आधारभूत और भारी उद्योगों के विकास पर बल, समाजवादी व्यवस्था को बढ़ावा देना जिसका कांग्रेस ने अवारी सम्मेलन में अनुमोदन किया था, राष्ट्रीय आय में 25% की वृद्धि करना, असमानताओं को कम करके रोजगार के अवसरों का सृजन करना, 7 से 11% तक निवेश की दर में वृद्धि, ये हमारा लक्ष्य था। अब देखिए क्या उपलब्धि हुई। लक्षित विकास दर 4.5 की अपेक्षा कितना मिला? 4.2 विकास दर प्राप्त हुआ। दुर्गापुर ब्रिटेन के सहयोग से, भिलाई जो है पूर्व सोवियत संघ के सहयोग से और राउरकेला जर्मनी के सहयोग से लौह इस्पात संयंत्र की स्थापना हुई। परमाणु ऊर्जा संयंत्र आयोग की स्थापना हुई। इंटीग्रेट कोच फैक्ट्री और चितरंजन लोकोमोटिव की स्थापना हुई। अब देखिए इसमें जो है बोल रहा है कि क्या हमको असफलताएं हुई, तो विदेशी विनिमय दर, ठीक है, विदेशी विनिमय दर में निम्न होने से विकास दर प्रभावित हुआ। महंगाई और कम कृषि उत्पादन से आर्थिक विकास प्रभावित हुआ। नेक्स्ट, तीसरी पंचवर्षीय योजना जो 1961 से 66, तो इस ये किस मॉडल पे आधारित था? जे सैंडी और सुखमय चक्रवर्ती के मॉडल का प्रभाव पे आधारित था। इसका लक्ष्य क्या था? अर्थव्यवस्था को स्वावलंबी और स्वस्फूर्त विकास करने योग्य। तो तीसरी पंचवर्षीय योजना जो है वो 1961 से 66 थी और ये किस मॉडल पे आधारित थी? जे सैंडी और सुखमय चक्रवर्ती के मॉडल का प्रभाव पे, ठीक है। और इसका लक्ष्य क्या था? अर्थव्यवस्था को स्वावलंबी एवं स्फूर्त स्वस्फूर्त विकास करने योग्य बनाना, कृषि का मूलभूत उद्योगों का विकास करना, राष्ट्रीय आय में 30% तथा प्रति व्यक्ति आय में 17% की वृद्धि करना। 1965 के भारतीय पाकिस्तान युद्ध के कारण चतुर्थ योजना तीन वर्ष की देरी से शुरू हुई। अब देखिए उपलब्धि क्या हुआ, लक्षित दर जो है 5.6 जो है 5.6 रखी गई, परंतु प्राप्ति केवल 2 पॉइंट कितना सेवन टू परसेंट ही हुआ हो सकी। जून 1966 में सरकार द्वारा भारतीय रुपये के अवमूल्यन की घोषणा की गई। असफलताएं क्या हुई? भारत चीन 1962 तथा भारत पाक 1965 युद्धों के कारण आर्थिक विकास प्रभावित हुआ। चतुर्थ पंचवर्षीय योजना तीन वर्षों के लिए स्थगित हुआ। ये हुआ हमारी असफलताएं। अब तीन वर्षीय योजना अवकाश क्या है? तो योजना अवकाश 1966-69 तक था। तीन वर्षीय योजना की असफलता भारत पाक वर्ष 1965 युद्ध के कारण आर्थिक अस्थिरता एवं भीषण सूखे के कारण अगले पंचवर्षीय योजना को विराम दिया गया और उससे विराम दिया और उसके स्थान पर 1 अप्रैल 1966 से 31 मार्च एक अप्रैल नाइन, एक अप्रैल 1966 से 31 मार्च 1969 तक तीन वार्षिक योजनाओं का संचालन किया गया। इस कालावधि में देश के में कोई नियम, नियमित नियोजन नहीं किया गया, इसलिए इस योजना अवकाश यानी प्लान हॉलिडे कहा जाता है और इसके सलाहकार डॉक्टर डी आर गाडगिल थे। अब है चौथी पंचवर्षीय योजना। चौथी पंचवर्षीय योजना जो है वह 1969 से 74 है। इस, ये किस मॉडल पे आधारित थी? तो ओपन, ओपन कंसिस्टेंसी मॉडल। क्या है? ओपन कंसिस्टेंसी मॉडल पर आधारित थी और इसका लक्ष्य था स्थिरता के साथ आर्थिक विकास एवं आत्मनिर्भरता की प्राप्ति, राष्ट्रीय आय एवं रोजगार सृजन में वृद्धि, पिछड़े क्षेत्रों में तीव्रता से विकास करना, सामाजिक न्याय के साथ विकास और गरीबी हटाओ कार्यक्रम जोड़ा गया। अब इस क्या मतलब इसकी उपलब्धियां थी? पहले दो वर्ष में योजना सफल, क्रांति, हरित क्रांति के कारण खाद्यान्न उत्पादन में वृद्धि हुई और बफर स्टॉक का निर्माण किया गया। लेकिन इसमें असफलताएं क्या हुआ? लक्षित विकास दर जो है 5.5 रखी गई थी चौथी पंचवर्षीय योजना में, लेकिन उसको 3.2 ही प्राप्त हुई। 1972 के तेल संकट तथा बांग्लादेशी शरणार्थियों को संकट के कारण योजना पर बुरा प्रभाव पड़ गया। नेक्स्ट है पंच, पांचवी पंचवर्षीय योजना जो 1974 से 79 सी सुब्रमण्यम द्वारा निर्मित प्रत्यक्ष मॉडल विकास वृद्धि का मॉडल अपनाना। ठीक है, तो ये किस पे था? सुब्रमण्यम मन्यम द्वारा निर्मित था। गरीबी उन्मूलन का लक्ष्य प्रथम प्राथमिकता के रूप में स्वीकार किया गया। आत्मनिर्भरता की प्रस्तुति हेतु वृद्धि की उच्च दर को बढ़ावा देना। लक्षित विकास दर 4.4% की अपेक्षा 4.7 की प्राप्ति हुई, यानी जितना था उससे ज़्यादा उसको मिला। प्रति व्यक्ति आय 3.1% की वृद्धि। 1971 से 72 की कीमतों में वृद्धि के कारण योजना प्रभावित। यह योजना 1978 में एक वर्ष पहले ही जनता पार्टी की सरकार द्वारा समाप्त कर दी गई थी। नेक्स्ट है छठी पंचवर्षीय योजना। कृषि एवं उद्योगों के तीव्र विकास दर द्वारा गरीबी निवारण, न्यूनतम अवकाश कार्यक्रम द्वारा न्यूनतम आय वर्गों की बढ़ाना, विकास के लिए विभिन्न योजना शुरू करना, निर्धारण, निवारण और रोजगार सृजन। लक्ष्य क्या है? भारतीय अर्थव्यवस्था तेजी से विकास करने वाली अर्थव्यवस्था बन गई। अधिकांश निर्धारित लक्ष्यों की प्राप्ति 5.2 परसेंट की लक्षित विकास दर की अपेक्षा 5.5 की प्राप्ति हुई। अब जो ये छठी पंचवर्षीय योजना है ना, वो दो बार तैयार की गई। इस समयावधि में जनता पार्टी द्वारा अनवरत योजना 1978 से 83 भी बनाई गई। अनवरत योजना का श्रेय जो है अर्थशास्त्री गुन्नार मिर्डल को जाता है। किसको? अर्थशास्त्री गुन्नार मिर्डल को जाता है। नेक्स्ट है सातवीं पंचवर्षीय योजना जो 1985 यानी 1985 से 1990 जो है सातवीं पंचवर्षीय योजना की कालावधि थी। अब देखिए इसमें क्या क्या उसका लक्ष्य था, तो खाद्यान्न उत्पादन में अस्थिरता को दूर करना, रोजगार के अवसरों का सृजन, कृषि उत्पादकता को बढ़ाना, दीर्घकालीन विकास युक्तियों पर जोर देते हुए उदारीकरण पर बल देने की नीति। अब है भारतीय अर्थव्यवस्था द्वारा प्रोफेसर राजकृष्ण की हिंदू विकास दर की अवधारणा को पार करना, खाद्यान्न उत्पादन में पाँच प्रतिशत फाइव पॉइंट जीरो परसेंट की लक्षित विकास दर की अपेक्षा सिक्स पॉइंट जीरो की प्राप्ति हुई, यानी जितना था उससे ज़्यादा, और प्रति व्यक्ति आय में तीन दशमलव छः की वृद्धि हुई। दो योजना, दो वार्षिक योजनाएं, तो दो वार्षिक योजनाएं क्या थी? एक अप्रैल 1990 से इकतीस मार्च उन्नीस सौ बिरानवे तक। इकतीस मार्च 1990 को सातवीं पंचवर्षीय योजना की समाप्ति पर सरकार को जल्दी जल्दी बदलने हेतु, तो इसमें क्या हुआ ना, दो वार्षिक योजनाएं, तो 31 मार्च 1990 से सातवीं पंचवर्षीय योजना की समाप्ति पर सरकार ने जल्दी जल्दी बदलने से आठवीं पंचवर्षीय योजना प्रारंभ नहीं हो सकी। नवंबर 1990 में जनता दल सरकार के पतन के बाद कांग्रेस जो है वो समर्थित चंद्रशेखर सरकार ने योजना आयोग का पुनर्गठन कर मोहन धड़िया धारिया को इसका उपाध्यक्ष नियुक्त किया। दुर्भाग्य से इस सरकार का भी पतन हो गया और जून उन्नीस सौ बिरानवे में कांग्रेस सरकार पूर्णवासी के बाद प्रणब मुखर्जी को योजना आयोग का उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया। अंततः आठवीं पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ बिरानवे से तिरानवे से nineteen sixty six, nineteen ninety six से नाइन्टी सेवन की अवधि हेतु प्रवृत्त हुई। इस प्रकार 1990 से बिरानवे की दो वार्षिक योजनाओं के रूप में सामने आई। अब है हमारा आठवीं पंचवर्षीय योजना। तो आठवीं पंचवर्षीय योजना क्या है? नाइनटीन नाइन्टी टू से नाइन्टी सेवन, और ये जॉन डब्ल्यू मूलर मॉडल पर आधारित है। आठवीं पंचवर्षीय योजना केंद्र में राजनीतिक अस्थिरता के कारण दो वर्ष देर से शुरू हुई और इस दौरान 1990 से बिरानवे के बीच के बीच दो वार्षिक योजनाएं चलाई गई। विभिन्न पहलुओं में मानव विकास करना और आम जनता को मानव जीवन स्तर उपलब्ध कराने के लिए अर्थव्यवस्था में बदलाव लाना। अब लक्षित विकास दर 5.6 की अपेक्षा 6.6 की विकास दर की प्राप्ति, व्यापार एवं भुगतान असंतुलन की स्थिरता में सुधार, राजकोषीय घाटे में सुधार, कृषि औद्योगिक विकास दर और विदेशी निवेश में वृद्धि, प्राथमिक शिक्षा का सार्वभौमिकरण। उसके बाद इसका इसमें क्या ये हुआ तो सामाजिक आर्थिक विकास संकेतकों की धीमी वृद्धि हुई और रोजगार सृजन में वृद्धि नहीं हुई, यही हुआ हानि हमारा। नेक्स्ट है नौवीं पंचवर्षीय योजना, सामाजिक समानता और न्याय की स्थापना के साथ वृद्धि करना, महिला, पिछड़े वर्गों, अनुसूचित जाति और जनजाति के कल्याण के लिए प्रयास करना, मानव विकास को मुख्य समस्या और केंद्रीय मुद्दे के रूप में स्वीकृति। और इसमें क्या हुआ, मंदी के कारण आर्थिक विकास दर प्रभावित हुआ, लक्षित विकास दर 6.5 की अपेक्षा 5.5, 5.4% की प्राप्ति हुई, यानी हमारा जो लक्षित विकास दर था वो हमको प्राप्त नहीं हुआ। उसके बाद है दसवीं पंचवर्षीय योजना, तो दसवीं पंचवर्षीय योजना आठ आठ दो हज़ार दो से दो हज़ार सात, आठ परसेंट की आर्थिक विकास दर हासिल करना, रोजगार के अवसर सृजित करना, सभी गांवों में पेयजल सुविधा उपलब्ध करना, साक्षरता दर बढ़ाना, लिंग विषमता कम करना, महत्वपूर्ण सामाजिक संकेतों में सुधार करना। लक्षित विकास दर एट प्रतिशत की अपेक्षा सात दशमलव पाँच प्रतिशत की विकास दर प्राप्त, वास्तविक बचत और निवेश में लक्ष्यों की वृद्धि, कृषि और उद्योग और सेवा में प्राप्त संवृद्धि लक्ष्यों की काफ़ी निकट रही। ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना क्या है तो ये 2007 से 2012 राष्ट्रीय विकास परिषद ने ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना को 20 दिसंबर 2007 को मंजूरी दी थी और इस योजना के प्रमुख लक्ष्य थे। ग्यारह पंचवर्षीय योजना में समावेशी विकास करने को प्राथमिकता दी गई, जीडीपी वृद्धि दर को 8% से बढ़ाकर 9% करना, साक्षर बेरोजगार की दर 5% से नीचे लाना, कृषि आधारित वृद्धि दर 4% प्रति वर्ष तक बढ़ाना, बाल मृत्यु दर twenty eight by one thousand करना, यानी एक हज़ार में अट्ठाईस बच्चे का मृत्यु दर तथा प्रजनन दर दो दशमलव एक के स्तर पर लाना। तीन वर्ष की आयु में बच्चों के बीच कुपोषण स्तर में वर्तमान के मुकाबले पचास प्रतिशत की कमी लाना और लक्ष्य दर आठ दशमलव एक प्रतिशत। और इसमें इसको क्या मिला, उद्योग के क्षेत्र, उद्योगों में क्षेत्र विकास दर जो है सात दशमलव दो प्रतिशत वार्षिक हुआ और सेवा क्षेत्र में विकास जो है नाइन पॉइंट सेवन प्रतिशत वार्षिक।
तो ये हमारा नेक्स्ट है बारहवीं पंचवर्षीय योजना। तो बारहवीं पंचवर्षीय योजना जो है दो दो हज़ार बारह से दो हज़ार सत्रह के दृष्टि पत्र को राष्ट्रीय विकास परिषद ने 22 अक्टूबर 2021 को मंजूरी दी और बारहवीं पंचवर्षीय योजना विषय वस्तु तीव्र, सतत और अधिक समावेशी विकास की है। सतत और अधिक समावेशी विकास। बारहवीं पंचवर्षीय योजना के मुख्य लक्ष्य हैं सकल जीडीपी में वृद्धि आठ दस एट पॉइंट आठ प्रतिशत, प्रमुख उत्पादन में, उद्योग में सेवन पॉइंट सिक्स, बिजली, गैस और जल पूर्ति में, सेवा में नाइन पॉइंट यानी व्यापार, होटल, परिवहन और संचार, कृषि, वानिकी और मत्स्य पालन में फोर पॉइंट, वित्त, बीमा और भवन निर्माण और व्यावसायिक क्षेत्र में, खनन और उत्खनन में एट पॉइंट जीरो यानी सामुदायिक, सामाजिक और निजी क्षेत्र में, और निर्माण में टेन पॉइंट यानी औसत राजकीय घाटा कुल जीडीपी का। तो लक्ष्य का वृद्धि क्या, जस्ट मिनट गाइज, इसमें क्या है, बारहवीं पंचवर्षीय योजना जो है वो 2012 से 2017 की दृष्टि पत्र को राष्ट्रीय विकास परिषद ने 22 अक्टूबर 2011 को मंजूरी दी। बारहवीं पंचवर्षीय योजना की विषय वस्तु तीव्र, सतत और अधिक समावेशी विकास की है। बारहवीं पंचवर्षीय योजना के प्रमुख लक्ष्य क्या थे? आ, सकल जीडीपी वृद्धि में एट पॉइंट, उद्योग में सेवन पॉइंट सिक्स, सेवा में नाइन, कृषि वानिकी मत्स्य पालन में फोर, खनन और उत्खनन में एट, निर्माण में टेन, उत्पादन में नाइन पॉइंट एट, बिजली और गैस और जल आपूर्ति में एट पॉइंट फाइव, व्यापार, होटल और परिवहन एवं संचार में इलेवन पॉइंट जीरो, वित्त, बीमा, भवन निर्माण और व्यावसायिक क्षेत्र में टेन पॉइंट जीरो, सामुदायिक सामुदायिक, सामाजिक और निजी सेवा में एट पॉइंट और औसत राजकीय घाटा कुल जीडीपी का three point two five percent है। तो गाइज़ वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा, तो इतना ही आपके लिए। नेक्स्ट वीडियो में इसके बाद का मैं करवाऊंगी, तो आप प्लीज़ इसके लिए जो है आप सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबा दें, ताकि मैं जब इसका दूसरा पार्ट अपलोड करूँगी तो आपको मिल जाए, आपको उसका नोटिफिकेशन आ जाए। तो बेल आइकन दबाने के बाद जो एक घंटा होता है वो उसको आप क्लिक कर दें, जिसमें ऑल लिखा हुआ रहता है गाइस। तो thank you guys very much.